Hello everyone, welcome to our channel guys. यहां पर आज हम बात करेंगे Bank Of Maharashtra के recruitment notification के बारे में। कौन है एलिजिबल, किस तरीके की रखी गई है क्राइटेरिया, सभी चीजों पे आपसे बात करेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस notification का। सबसे पहले मेंशन किया गया engagement of apprentice under the apprenticeship act 1961। सबसे पहले हम बात करेंगे कौन कौन से स्टेट में कितना कितना पोस्ट रखा गया है। टोटल अगर आप देखेंगे यहाँ पर टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी 314 रखा गया है, 314 वैकेंसी रखी गई है। 14 स्टेट आंध्र प्रदेश, चंडीगढ़, छत्तीसगढ़, दिल्ली, गोवा, गुजरात, कर्नाटक, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, पंजाब, राजस्थान, तमिलनाडु, उत्तर प्रदेश, वेस्ट बंगाल। टोटल यहाँ पे 14 स्टेट हैं और 14 स्टेट्स में आपको टोटल 314 पोस्ट रखा गया है। क्लियर रहेगा। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया ध्यान रखिएगा, मिनिमम जो क्वालिफिकेशन रखा गया है बैचलर डिग्री होना चाहिए एनी डिसिप्लिन में गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज्ड रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से। साथ ही साथ लोकल लैंग्वेज आपको आना चाहिए। फॉर एग्जांपल आप जिस किसी भी स्टेट से Apply कर रहे हैं तो वहां का लोकल लैंग्वेज क्या है, जैसे आंध्र प्रदेश का तेलुगु है, महाराष्ट्र का मराठी है, उत्तर प्रदेश का हिंदी है, मध्य प्रदेश का हिंदी है, वेस्ट बंगाल का बंगाली है। तो ऐसे आपको रीजनल लैंग्वेज यहाँ पर आना जरूरी है। साथ ही साथ आप यहाँ पर अप्रेंटिसशिप के लिए टेंथ और ट्वेल्थ का स्टैंडर्ड मार्कशीट Apply करने से पहले यहाँ प्रेजेंट करेंगे। अपर एज लिमिट के बारे में बात करूं तो मिनिमम यहाँ पे 20 रखा गया है, मैक्सिमम जो है 28 इयर्स रखा गया है। किसके लिए? जनरल कैटेगरी के लिए। टोटल वन ईयर का ट्रेनिंग होगा। स्टाइपेंड जो है यहाँ पे 9000 सारे ग्रेजुएट्स को दिए जाएंगे, 9000 यहाँ पर स्टाइपेंड होगा। ट्रेनिंग आवर्स के बारे में बात करें तो 10 बजे से लेकर के 5 बजे तक, यानी कि 7 घंटे की आपकी ट्रेनिंग आवर्स रहेगी। अदर टर्म्स एंड कंडीशंस में यहाँ पे मेंशन किया गया है कि ट्रेनिंग और जॉब एक्सपीरियंस वाले यहाँ पर Apply नहीं कर सकते हैं। और इसके अलावा इसके अलावा मेंशन किया गया है कि एक बार अगर आपने ट्रेनिंग और अप्रेंटिसशिप कर ली है तो फिर से आप अप्रेंटिसशिप में एंगेज्ड नहीं किए जाएंगे। क्लियर रहेगा। एज रिलैक्सेशन में शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब को 5 इयर्स, अदर बैकवर्ड क्लास ओबीसी में 3 इयर्स, पीडब्ल्यूडी अगर एससी एसटी है तो 15 साल, ओबीसी है तो 13 साल, पीडब्ल्यूडी अगर जनरल या ईडब्ल्यूएस का है तो 10 इयर्स का। ठीक है। एक्स सर्विसमैन या डिसेबल एक्स सर्विसमैन का यहाँ पे एक्चुअल सर्विस ऑफ रेंडर जितना भी है, मान लो किसी ने फोर्स में 10 साल काम कर लिया है तो 10 साल वो तो मिलेगा ही, और इसके अलावा 3 इयर्स का और यहाँ पर आपको दिए जाएंगे, यानी मैक्सिमम जो है 50 इयर्स एज होना चाहिए, उससे कम रहे तभी अप्लीकेबल है। उसके अलावा अगर आप देखेंगे 1984 के जितने भी रॉयट्स में, जो दंगे में जो पर्सन अफेक्टेड है उनको 5 इयर्स का यहाँ पे रिलैक्सेशन दिया जाएगा। कोई विडो है, डाइवोर्स वीमेन है या लीगली सेपरेटेड कोई अगर वीमेन है तो उनके लिए 40 इयर्स तक का एज लिमिट एससी एसटी में, 35 ईयर 38 इयर्स तक का एज लिमिट आपको ओबीसी में, जनरल और ईडब्ल्यूएस के लिए 35 इयर्स का एज लिमिट तक का छूट प्रोवाइड किया जाएगा। क्लियर है। तो यहाँ पे बेसिक कंडीशंस आपको बताई गई है। ओके, Apply करने के लिए यहाँ पर विजुअल इंपेयरमेंट का कंडीशन दिया गया है कि अगर कोई पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट है तो उसके लिए क्या क्या कंडीशंस रहेंगी, मेंटल इलनेस का क्या रहेगा, नेशनलिटी कैसी होगी। अब बात आती है सिलेक्शन प्रोसीजर। तो ध्यान रखेंगे सिलेक्शन प्रोसीजर में सबसे पहले यहाँ पे आप ऑनलाइन रजिस्टर करेंगे, टेन प्लस टू का और टेंथ का पूरा आप यहाँ पे डिटेल्स फिल करेंगे। फिल करने के बाद आप यहाँ पे जिन्होंने इंजीनियरिंग डिग्री कंप्लीट की है, कंप्लीशन किया है, उनके लिए यहाँ पर परसेंटेज और डिप्लोमा का मार्क्स भी अपलोड करना रहेगा। ओके, एक बार वेरीफाई होने के बाद www.apprenticeship India dot G O V dot in के पोर्टल पे आप जाकर के रजिस्टर करेंगे। रजिस्टर करने के बाद देन आफ्टर आपका जब यहाँ से रजिस्टर आईडी जनरेट हो जाएगा तब official website पर जाएंगे। Official website पर जाने के बाद Apply कर सकते हैं आप Bank Of Maharashtra में, ठीक है। यहाँ पर कंडीशन दी गई है कि हैंड रिटन आपको डिक्लेरेशन साइन करना होगा और डिक्लेरेशन साइन करके इसको अपलोड करना रहेगा। क्लियर है। यहाँ पर अब आती है कि आपका फी कितना लगेगा, तो जितने भी जनरल ईडब्ल्यूएस ओबीसी के कैंडिडेट हैं 150 रहेगा, एससी एसटी कैंडिडेट को 100 रुपीज, पीडब्ल्यूडी को लिए यहाँ पर कोई पैसा नहीं लग रहा है। कब से कब तक Apply कर सकते हैं तो ध्यान रखेंगे, अभी इसका यहाँ पे 13 ऑफ दिसंबर से इसका एप्लीकेशन प्रोसेस स्टार्ट हो चुका है। लास्ट डेट 23 रखा गया, ध्यान रखेंगे 23 दिसंबर इसका लास्ट डेट रखा गया है, तो मिस मत कीजिएगा। लास्ट डेट अब बहुत ही पास में है, जो भी यहाँ पे मिस कर चुके हैं वो लोग आराम से इसको Apply कर सकते हैं, अभी भी आपके पास टाइम है, ठीक है। बेसिक यहाँ पर आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड के बारे में बताया गया है कि किस तरीके से यहाँ पर आप Apply कर सकते हैं, एप्लीकेशन का प्रोसीजर किस तरीके से होगा। सबसे पहले आप Bank Of Maharashtra के official website पर जाएंगे, कैरियर में जाएंगे, करंट ओपनिंग्स में जाएंगे, then after online application for engagement in apprenticeship पे क्लिक करके आप फर्दर आगे बढ़ेंगे। ओके, जनरल इंफॉर्मेशन के बारे में यहाँ पर आपको बताया गया है। तो गाइज जितने भी फ्रेशर यहाँ पर कैंडिडेट हैं वो सब के सब यहाँ Apply कर सकते हैं। अगर आप लोगों को इंटरेस्ट है अप्रेंटिसशिप के लिए, अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं तो एक साल की ट्रेनिंग आप ले सकते हो। क्लियर रहेगा। तो ये था आपका Bank Of Maharashtra का Apprentice Recruitment का notification अपडेट। बहुत जल्द हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट और नए अपडेट के साथ। बने रहिए चैनल पर, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। Thank you so much.